हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो माई चैनल स्प्रीचल लव टेराट कैसे हैं आप लोग आप लोग खुश होंगे अपनी लाइफ में इंजॉई कर रहे हैंगे हैपी होंगे दिर हमाई दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहे पॉजिटिविटी को ट्रेक करें आपके ल हैं उनके इरादे क्या है थिक्ए और थर्ड पार्टी का हाल क्या है अभी वो भी हम देखने की कुशिक करेंगे और यह अभी हम देखेंगे कि अपके अ हैं आपके partner और के दियर तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं थर्ड पार्टी के लिए उनके इरादे उनके इरादे क्या है थर्ड पार्टी के रेडिंग कर रहे हैं अगर आपके लाइफ में थर्ड पार्टी पार्टी सिच्वेशन नहीं है तो आप थर्ड पार्टी का वीडियो ना देखिए ठीक है कार्ट से पॉसिबलिटी बताते हैं अस्ती डेस्टिनेशन क्या है वो डिवाइन को पता है और यह चलिए देखते हैं कि आपके partner के इरादे क्या है इस थर्ड पार्टी के लिए क्या feel करते हैं आपके partner इस थर्ड पार्टी के लिए क्या feelings है आपके partner की इस थर्ड पार्टी को लेकर क्या emotions है वो सारी चीचे हम देखने की कोशिश कर रहे हैं क्या आपके partner के इरादे क्या है इस थर्ड पार्टी को लेकर क्या feel करते हैं आपके partner क्या है आपके partner के इरादे इस किस हAl में है अभी 3rd Party? कि यह थर्ट पार्टी जो है किस hál में है? आपके पार्टनर के साथ में चलिए काफी कार्ट समने लिया है डियर बॉर्टम के एंर्जी से अगर आप देखें तो डियर बॉर्टम के एंर्जी यहाँ پर जो बतारही है कहीं न कहीं bottom की energy यह आई है ace of swords और यहां से है two of pentacles तो यह bottom की energy हमारे पास में आई है चलिए हम कुछ cards और लेंगे और देखते हैं कि यहां पर क्या energy निकलती है देखें, यहां पर क्या निकलता है चलिए देखते हैं कि आपके partner के एरादी third party के लिए क्या है, क्या feelings है, क्या emotions है क्या है आपके partner के एरादे चलिए देखते हैं कि क्या है आपके partner के एरादे आपके partner के एरादे क्या है क्या है आपके partner के एरादे क्या है आपके partner के एरादे तो चलिए देखते हैं आपके partner के एरादे यहाँ पर Knight of Swords की energy है यह card मैंने आपके partner के लिए निकाले है वो मैंने थर्ड party के लिए card निकाले थे लेकिन अभी आपके partner के इरादे खुद के हिसाब से दिखाई पड़ रहे हैं कि इनकी feelings क्या है यह खुद को लेकर क्या feel कर रहे हैं क्या चल रहा है इनकी feelings में क्या चल रहा है इनके चीज़ों में और डियर यहाँ पर दिख रहा है कि पैसो को लेकर बहुत सोच रहे हैं आपके partner पैसो को लेकर बहुत ज़्यादा सोच विचार चल रहा है आपके partner की feelings में और डियर overthinking बहुत कर रहे हैं पार्टनर यहां पर ऐसा लग रहे कि आपके पार्टनर को किसी तरह की तकलीफ किसी तरह का दर्द भी हुआ है और डियर इनके लाइफ में जो थर्ट पार्टी है इसके साथ में इन्हों ने खूब इंजॉय किया है खूब मौज मस्ती करी है वो चीज़ जहां पर निकल के आ ठाक में अभी की सिच्वेशन में बहुत सारी बॉंडरी बन गई है बहुत सारी दिक्कते मुझे यहां पर दिखाई दे रही है चलिए अगर हम बात करें यहां पर बॉटम के एनर्जी के दियर तो यह बॉटम के एनर्जी है कि इस थर्ड पार्टी का आपके पार्टनर न इन्वेस्ट करना पड़ रहा है बहुत ज़्यादा रिष्टे पर इन्वेस्ट करते हुए आपके पार्टनर दिख रहे हैं ओके तो चलिए यहां पर कार्ट साथ को दिख रहे होंगे कि क्या कार्ट से यहां पर आए हुए हैं देखें यहां पर ऐसा दिख रहा है कि आपको भी समझना मुश्किल हो रहा होगा कि आपके पार्टनर अभी किस एनरजी में हैं यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है डियर आपके पार्टनर को देखके कि थर्ट पार्टि के लिए जो इरादे थे इनके है ना जो इरादे थे की बात कर रहे हूं यहां पर आपके पार्टनर इस third party के साथ में कहीं न कहीं कुछ ऐसी बेवकुफियां कर चुके थे, कुछ ऐसे हालाद क्रियेट कर दिये थे आपके partner ने, जहां पर आप नहीं समझ सकते कि इन्हों ने आपके साथ में भी कुछ ऐसे situation क्रियेट कर दिये थे, जहां हालात पुरी तरह से गलत हो गए थे एक तरह से हम कहें तो आपके पार्टनर की जो बेवकुफियां थी आपके पार्टनर के जो सीक्रेट तरीके से काम थे वो पुरी तरह से गलत थे ठीकें आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की तरफ इतना ज़्यादा अपना ध् पार्टनर थे यह जो आपके पार्टनर थे यह चीजों को समझने की जगे पे कहीं न कहीं एक ऐसे सिच्वेशन में थे कि इन्हों ने गलत रास्ते चुने है ना गलत रास्ते चुने जैसे की जूट बोलना शुरू कर दिया जैसे की चिटिंग करना शुरू कर दिया है ना ध दोका देना शुरू कर दिया तो यहाँ पर आपके पार्टनर के इरादे कुछ इस तरह की थे, यहाँ पर इनके इरादों में ये भी दिख रहा है कि इन्हों ने जूट बोल बोल कर आपके पार्टनर ने एक तरफ तो बहुत ज़्यादा दूरियां बना ली आपके रिलेशन में आप जुट बलते चले गए आपसे बहुत ज़्यादा दूरियां बनाते चले गए और तो और ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है न वो येमोशनल ही आपसे जितना attach थे न वो detach होते चले गए धीरे धीरे detach होते चले गए किसी तरह के legal issue यहाँ पर आने लगे बहुत सारी problems यहाँ पर आने लगी एक ऐसे situation यहाँ पर create होने लगी जहाँ पर legal issue ने बहुत ज़दा आप दोनों के बीच में आप दोनों के रिष्टे में एक ऐसी दिवार खड़ी कर दी जहाँ पर partner का ego बहुत ज़दा चड़ गया था आपको भी लगने लगा कि यार यह partner जो है बहुत ego देने लगा है बहुत ज़दा ego problem करने लगा है और डियर आप चाहते थे कि यह इनसान जो है सुधर जाए आपने बहुत कोशिश करी इसको सही रास्ता दिखाने की इसको अविकन करने की इसको हर तरस से spirituality से जोडने की हर मुम्किन कोशिश करी है पर यह partner नहीं जुड़ पाए यह partner नहीं जुड़े ऐसा यहां पर दिखाई दी रहा है यह मुझे दिख रहा है कि यह partner इस third party के गलत इरादों में गलत चीजों में बहुत ज़दा बहकते चले गए है ना बहकते चले गए एक ऐसा time था आप दोनों के बीच में जब आप इनके साथ में हर एक चीज़ शेयर किया करते थे और यह भी आपके साथ में हर एक चीज़ शेयर किया करते थे लेकिन third party की वज़े से या फिर third party की बातों में आपके partner जो है गलत चीजों की तरफ जैसे जुकते चले गए आपसे बाते चुपाते चले गए आपको बताने की जगे इन्होंने गलत चीज़े कर दी यहां पर धोका दिया गया है और यह धोका हो सकता है आपके partner ने ऐसे दिया आपको कि आपको पता भी नहीं चला कि यार इन्होंने क्या क्या चीज़े कर दी है कुछ ऐसे legal issue खड़े हो गए अचानक से कि आपको पता चला बाद में कि यार partner ने तो ऐसे ऐसे हालात खड़े क कर दिये कि अब मुझे या तो खुद divorce देना पड़ेगा या फिर partner ने आपको divorce के कठेरे में खड़ा कर दिया वो भी third party के पीछे देखिए third party के चकर में आपके partner ने आपसे बहुत कुछ चीन लिया है आपका partner आपका था लेकिन इस third party के चकर में आपका बहुत कुछ नुक्सान हो गया आपका सुहाद चीन गया आपके खुशियां को चीना गया और क्या हुआ इस third party के साथ आपके partner रहने लगे emotional तरीके से आपके पार्टनर ने इस third party को कही न कहीं अपने दिल में जगा दे दी यह चीजे यहां पर हुई है आपके पार्टनर के इरादे देखकर तो यहां पर मुझे बहुत हैरानी हो रही है आपके पार्टनर के साथ में वो सब कुछ हुआ है जो कहीं न कहीं खूब आपके पार्टनर ने धोके में आपको रखा है एक married life आपके पार्टनर जो हैं इस third party के साथ में बिता रहे थे हो सकता है कि आपके पार्टनर और third party का रिष्टा जो है दुनिया के सामने कोई नाम नहीं है पर फिर भी ये उस रिष्टे को एक ऐसा नाम दे चुके थे जहां पर ये married वाली situation इन्होंने create करी है वो चीज़ जहां पर दिखाई दे रही है और आप से इन्होंने बहुत ज़्यादा नाराजगी दिखाना शुरू कर दी बहुत ज़्यादा दूरियां बनाना शुरू कर दी वो चीज़ यहां पर दिखाई दे रही है आपके partner का मुझे ऐसा दिखाई दे रही है कि आपके partner जो है इस third party के कारण आपके रिश्टे को बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे थे बिल्कुल भी समझ नहीं रहे थे आपके partner ने यहां से आपके साथ में गलत चीज़े करना शुरू कर दी मुझे ऐसा भी लग रही कि आपके partner जो है इस third party के कारण आपको छोड़ कर चले गए आपको छोड़ कर चले गए डियर आपके जिंदगी से move on कर गए उल्टे सीधे काम करने लगे आपके partner नेगेटिव चीज़े इनके दिमाग में चलने लगी पागल पन की एक हद होती है ना वो तक इन्होंने पार कर ली हो सकता है कि अपनी married life को छोड़ कर उस life को छोड़ कर ये दूसरे के साथ में चले गए है ना ऐसा बुरा वक्त इनके सामने में देख रहे हूं कि जिसको इन्होंने create करके आपकी जिंदगी में छोड़ गए एक ऐसे हालातों में आपको छोड़ की गए हैं जहां पर आपको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा बहुत ज्यादा तकलीफों का सामना करना पड़ा ये चीज़ मुझे दिखाई दे रही है आपके पार्टनर ने थर्ट पार्टी के पीछे काफी जूट बोला है डियर काफी जूट आपसे बोला है और पार्टनर ने जो जूट बोला वही उसके साथ हो रहा है मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि थर्ड पार्टी के एरादे तो बिल्कुल वैसे ही है जैसा आपके पार्टनर ने आपके साथ में जोट किया है तब ही तो आपके पार्टनर अपनी एंरजी फीलिंग्स को छुपा रहे हैं क्योंकि उनके साथ में ऐसे हलातों में थर्ट पार्टी खड़ी हुई है जहां पर आपके पार्टनर को सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर के इरादे तो इस थर्ट पार्टी के साथ में घर बसाने के थे रोमांस करने के थे उसके साथ में रहने के थे पर थर्ड पार्टी ने इनको कहीं का नहीं छोड़ा थर्ड पार्टी ने इनकी लाइफ इनका फ्यूचर सब कुछ नेगेटिव तरीके से कहीं न कहीं बरबाद कर दिया है और यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी को जो देने चले थे जो तीजे इन्हों ने दी थी वहाँ पर यह थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को रत्ती भर भी माईने नहीं दिया है रखती भर भी थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को नहीं पूछ रही है आपके पार्टनर तो इसके साथ में फैमली बनाने का प्लान कर रहे थे लेकिन थर्ड पार्टी यहां पर कंफ्यूज है थर्ड पार्टी यहां जगलिंग वाले जोन में है ऐसा लग रहा है कि इस third party के life में कोई new beginning कर रहा है और इस new beginning की वज़े से ये आपके partner को बिल्कुल भाव नहीं दे रही है third party के इरादे यहाँ पर अलग है और आपके partner के इरादे यहाँ पर अलग है आपके partner ने आपको emotionally बहुत hurt किया है आपके साथ में गलत किया है आपके पार्टनर ने ये चीज़ में देखर पा रही हूँ और ये दिख रहा है कि थर्ड पार्टी की तरफ से आपके पार्टनर ने गलतियों पे गलतियां करी है आज situation ऐसी है कि आपके पार्टनर का financially बहुत सारी चीज़ों को लेकर धोका हुआ है ऐसा लग रहा है कि एक transformation थर्ड पार्टी इनकी जिंदगी में देने वाली है जबर्दस तरीके से थर्ड पार्टी से इनको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा बहुत कुछ लेसन सीखने को मिल जो और यहां पर यह partner सीखेंगे क्योंकि देखें आपके partner यहां पर अंधे बन चुके थे। आपके partner इस पर प्यार लुटा रहे थे। लेकिन थर्ड पार्टी तो कहीं और अपना प्यार लुटाना चाहती है। कहीं और अपना life partner धून रही है। आपके partner में उसे कोई interest new beginning करना चाहा रहे थे पार्टनर इसके साथ में कुछ बेवकूफियां करने को भी तयार थे खाई में गिरने को भी तयार थे धोके पे धोका देने को भी तयार थे पर यहां पर आपके पार्टनर के emotions आपके पार्टनर की feelings की इस third party ने कोई कदर नहीं करी है और डियर यह third party गलत तरीके से आपके पार्टनर को उलजा रही है हो सकता है कि यहां पर अगर आपके पार्टनर इसके पीछे जादा पड़ते हैं या इससे कहते हैं कि मुझे तुस्से शादी करनी है या मैं तुस्से relation बनाना चाहता हूँ या relation में रहना चाहता हूँ तो यहां पर third party उनको धमकी भी दे सकती है किसी legal issue में फसानी की और यह partner को थोड़ा तकलीफ हो सकती है कि यह third party जो है कहीं इनको उलजाना दे इस बात के लिए आपके partner उपर वाले के आगे कहीं न कहीं कुछ चीज़े बोल रहे हैं कुछ दिल की बाते रख रहे हैं कुछ चीज़ों को समझने की कुशिश कर रहे हैं और वो बहुत ही बुरी तरह से अकेले पड़े पड़े काफी कुछ सोच रहे हैं कि ये third party मेरे साथ क्यों घर नहीं बसाना चाहती मेरे साथ क्यों रिष्टा नहीं निभाना चाहती है यहां पर इसके third party के इरादे देखकर आपके partner थोड़ा confuse है आपके partner को ऐसा लगता है कि third party जो है पैसो को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रही है या फिर आपके partner को ये लग रहा है कि इनके life में जो problem चल रही है इनके life में जो दिक्कते हैं शायद आपका दिल तोड़ा है आपके partner ने आपको धोका दिया तो कहीं आपके दिल की जो आहा है वो तो नहीं लग गए आपके partner को इसलिए third party इतना उनको परेशान कर रही है इसलिए third party उनके साथ में गलत कर रही है तो ये आपके partner जो हैं परेशान हो रहे हैं बहुत ज़्यादा चीज़ों को सोचकर वो चीज़ दिखाई दे रहे हैं आपके partner से third party ने अच्छा खासा कहीं न कहीं relation बना के रखा था अच्छा खासा कहीं न कहीं investment करा रही थी अच्छा खासा पैसा लेके बैठी थी लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि आपके partner की उसको जरुत नहीं है आपके partner के पैसे आपके partner की चीज़ों को वो अब अपने पास नहीं रखना चाहती है ये third party के इरादे बहुत ही अलग दिखाई दे रहे हैं third party का ध्यान कहीं और है और डियर आपके partner का ध्यान third party पर है आपके partner इसके साथ में घर बसाने की planning कर चुके हैं आप में से काफी लोगों को ये बात पता है कि आपके partner आजकल बहुत ज़्यादा overthinking करते हैं बहुत ज़्यादा जगलिंग वाले जो उन में रहते हैं आपको पिल्कुल एक मिलिट का समय भी नहीं देते हैं और आपके साथ में गलत विहार भी करते रहते हैं ये third party के relation पर काफी कुछ invest कर चुके हैं यहाँ पर दिख रहा है कि आपके partner की life को third party ने पूरी तरह स्टक कर दिया है क्योंकि third party किसी और को spy कर रही है third party किसी और की तरफ अ हूँ और इस change और इस बदलाओ के साथ में यहाँ पर third party के साथ में आपके partner जो हैं घिर से गए हैं सोचते हैं कि शायद यहाँ पर आपके partner अगर इस third party को emotionally कुछ चीज़े बोलेंगे या फिर emotionally third party को कुछ चीज़ों के बारे में बोलते हुए दिखेंगे तो हो सकता है कि य जो है आपके partner के लिए कुछ सोचेगी लेकिन मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि यह third party जो है आपके partner के बारे में कुछ सोचे क्योंकि third party के दिमाग में तो यहाँ से निकलने वाली energy दिख रही है बहुत ज़्यादा सोच रही है आपके partner को लेके बहुत ज़्यादा दिमाग चला रही है और ये दिन रात किसी और को स्पाई कर रही है दिन रात किसी और के बारे में सोच रही है ये थर्ड पार्टी है ना तो डियर धर्ड पार्टी की तो एनरजी आप देखी रहे हैं कि थर्ड पार्टी किसी और को लेकर बहुत कुछ सोच रही है बहुत कुछ चल र पार्टनर को फिर से अपनी जिन्दगी में लटका ले और फिर से आपके पार्टनर इसकी जिन्दगी में कहीं नहीं कहीं इंट्रेस ले या इसको रोका टोकी करे ये नहीं चाहती है ये एक आजात किस्म की लेडी है और आपके पार्टनर इससे मेरिज करके इसके साथ में घ कुछ feeling रख रहे हैं सोच रहे हैं कि यार मैं action जल्द बाजी में लूँ तो ज्यादा अच्छा होगा हो सकता है कि मुझे जल्द बाजी में action ले लेना चाहिए यहाँ पर आपके पार्टनर ये भी सोच रहे हैं कि अगर मैं थोड़ा सा प्रेशर डालू थर्ड पार्टी पे या फिर इसको दबाने के कोशिश करूं या स्ट्रेंथ और पावर दिखाऊं तो हो सकता है कि थर्ड पार्टी जो है सब कुछ ठीक कर ले हो सकता है कि थर्ड पार्टी जो है गलतीयों को अपनी एक्षेप्ट कर ले ये आपके पार्टनर की एक एनरजी मुझे यहाँ पर दिख रही है यहाँ पर मैं ये भी देख रही हूँ कि जीवन खराब करना अपनी गलती देख रहे हैं आपके पार्टनर उनको लग रहा है कि उन्होंने इस थर्ड पार्टी को नाराज कर दिया है उन्होंने इस थर्ड पार्टी पर गुसा कर दिया इसलिए थर्ड पार्टी हाथ से निकलती चली जा रही है वो यह नहीं देख रहे कि यह थर्ड पार्टी जो है अब उनके साथ में नहीं रहना चाहती है वो यह नहीं देख पा रहे कि यह थर्ड पार्टी जो है इसके दिमाग में कोई और आ गया है उनको नहीं दिख रहा कि यह थर्ड पार्टी जो है वो पैसों को लेकर बहुत सोचती है पैसों को लेकर उसके न्यू बिगनिंग बदलती रहती है यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि यह जो पार्टनर है यह थर्ड पार्टी के तरफ अपना प्रपोसल अपना ओफर लेके जाने के बारे में सोच रहे हैं और उस प्रपोसल उस ओफर के साथ साथ वो अपनी कुछ बहुत सारी पैंटिकल्स बहुत सारा पैसा बहुत सारा रुटबा इस थर्ड पार्टी को देना चाहते हैं बदले में यहां से क्या मिलेगा इस थर्ड पार्टी की तरफ से ये भी सोच रहे हैं आपके पार्टनर की इस थर्ड पार्टी को तो इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं है आपके पार्टनर के रिष्टे में इस थर्ड पार्टी को जरा से भी कदर नहीं है इस रिश्टे को लेकर और मुझे ऐसा लग रहा है कि यह थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर को उस जगह पे लाके खड़ा करेगी जहां थे आपके पार्टनर ने सिच्वेशन को छोड़ा था मुجھے ऐसा लग रहा है कि इस थर्ट पार्टी को लिएकर आपके पार्टनर जबर से ज़्यादा ओर्ठिंकिंग कर रहे आज कल आपके पार्टनर की सेहत अच्छी नहीं रहती है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉगल भी कर रहे हैं बहुत ज़्यादा चीजों को हाइड भी कर रहे हैं बहुत ज़्यादा चीजों को चुपाने के चक्कर में इनकी हेल्थ पर भी स्वर्ख पड़ रहा है हाला कि आपके पार्टनर ने थर्ड पार्टी के साथ में बहुत इंजॉय किया है बहुत जदा boundaries खीच कर अभी आपके partner रखना चाह रहे हैं वो चाहते हैं कि थर्ड party अगर आए तो आजाए वरना वो आपको कुछ नहीं बताने वाले यहाँ पर आपके partner की secret feelings में दिख रहा है कि वो अभी अपने आप से ही लड़ रहे हैं वो अभी अपने ही situation में इतना ज़्यादा उलचे हुए हैं इतना ज़्यादा परिशान हो चुके हैं कि struggle करते करते तकलीफों को लेते लेते वो ठक चुके हैं ठीके आपके partner यहाँ पर आपके partner बस third party के पीछे भागना चाह रहे हैं पर्टी को लेकर उनके दिमाग में बहुत सारी चीजे चल रही है और उनको लग रहा है कि इन्हों ने third party को धुका तो नहीं दिया लेकिन ये third party उनको धुका क्यों दे रही है उनको ये भी लग रहा है कि ये third party बात बात पे आजकल नाराज क्यों हो जाती है पहले तो third party उनको हर एक चीज के लिए मना लेती थी पहले तो third party उनको हर एक बात के लिए कहीं न कहीं बोल दिया करती थी लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि ये third party बिल्कुल भी sacrifice नहीं कर रही है रिष्टा बनाए रखने की कोई कोशिश ये नहीं कर रही है और आपके person यहाँ पर बहुत सारे effort चालना चाहते है अपना प्यार अपनी feelings दिखाना चाहते है मुझे ये दिख रहा है कि आपके partner इसको अपना प्यार दिखाने की ऐसी energy में दिख रहे है यहाँ पर third party के life में new love आ रहा है और इसलिए ignore कर रही है ये आपके partner को दिखाने की दिखाने की कोशिश कर रही है पहले ये बहुत ज़्यादा online रहा करती थी बहुत ज़्यादा chatting किया करती थी बहुत ज़्यादा आपके partner की feelings आपके partner के emotions आपके partner की चीजों पर third party की नजर रहा करती थी लेकिन जब से आपके partner ने देखा कि third party कुछ जूट बोलने लगी है जब से आपके partner ने देखा कि third party जो है अपनी चीजों को लेकर गलत बाते करने लगी है और आपके पार्टनर को कुछ बताती नहीं है कुछ चीजे चुपाने लगी है इन्वाल्व नहीं करती है आपके पार्टनर को तब से आपके पार्टनर भी बहुत कुछ चीजों को फील कर रहे हैं मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो third party है इसका बहुत ज़्यादा problem सबसे ज़्यादा problem जो है वो new beginning को लेकर है और ये अब भी बहुत ज़्यादा spike कर रही है और ये new person की तरफ attract होती हुई दिख रही है new person की तरफ इसके बहुत ज़्यादा ध्यान जाता हुआ दिख रहा है ठी पार्टनर इस third party को लेकर कुछ चीजों को लेकर कहीं न कहीं confused है और इन्होंने इस third party के लिए जरुष से ज़्यादा पैसा लगा दिया है आपके partner अभी थोड़ा सा इस negativity से बाहर निकलने के बारे में सोच रहे हैं क्योंकि जब से उनको पता चला है कि इस third party का तो ध्यानी उनके उपर नहीं है जब से उन्हें पता चला कि ये third party तो कुछ और प्लान कर रही है जब से इनको कहीं न कहीं ये feelings पता चली है ये feelings हुई है इनके साथ में तब से मुझे लग रहा है कि आपके partner जो है आपके partner का मैं देख पा रहे हूँ कि आपके partner का यहाँ पर विश्व पास तूट गया है इस third party से है ना आपके partner को तकलीफ तो हो रहे है ये पर वो बोलने ही पा रहे हैं दिल ही दिल में रख रहे हैं चीजों को यहाँ पर आपके partner को लगा था कि third party शादी कर लेगी इसलिए आपके partner ने आपके साथ में कहीं न कहीं जूट बोलना शुरू कर दीयआ था चलिए देखते हैं कि यहां पर यह सब तो हुआ है लेकिन अभी आपके partner आपको लेकर क्या फील कर रहे हैं आपको लेकर आपके partner का है मेरे वीवर को लेकर उनके partner क क्या है इंके partner की feelings give me a cards dear please بتائیں universe بتائیں कि मेरे weivers को लेकर उनके partner की feelings क्या है मैं last shuffling कर रही हूँ बहुत सारे cards आएं dear बहुत सारे इत्ते नहीं लेंगे चलिए काफी cards है चलिए देखते हैं कि यहां पर cards क्या बता रहे हैं सब्सक्राइले तो आपके partner के अगर हम बात करें तो टियर आपके पार्टनर ने जो बेवकूफियां करी है जो इतनी सारी दिक्कते खड़ी करी है उन सब बेवकूफियों को लेकर जो बहुत ज़्यादा स्टक है दिखे बहुत ज़्यादा स्टक है बहुत ज़्यादा परेशान है बहुत ज़्यादा बेचेन हो चुके हैं कि उन्åोंने ऐसा कैसे कर दिया क्यूंकि वो तो जिस थर्ट पार्टी के लिए अपना पैसा अपना फीलिंग अपने एमोशन सब कुछ दाव पे लगा चुके है उस थर्ट पार्टी ने उनकी जिन्दगी को उनके केरियर को कहीं न कहीं कन्फ्यूस कर दिया है उनके जिस थर्ड पार्टी के पिछे आपके पार्टनर इतने बड़े टावर मोमेंट में आ गए आज वो थर्ड पार्टी जो है कोई एक्शन नहीं ले रही है वो थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर को बेवकूफ कह रही है वो पार्टनर अभी पास्ट की एनरजी में है आपके पार्टनर पास्ट की बातों को बहुत जदा याद कर रहे हैं इस आप्शन के पीछे भागना उनको बहुत धारी पड़ चुका है इस थोर्ट पार्टी की तरफ उनका प्रोपोजल लेके जाना उनको बहुत रूला रहा है दर्दनाक स्थिती दे रहा है आपके पार्टनर स्थितियों को बैलन्स करने के बारे में सोच रहे हैं सोच रहे हैं कि कैसे वो यूनिवर्स डिवाइन से प्रे करें और बोले की चीजे जो है वो सही हो जाए और पर वो मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर जो है वो दो राहे पर फस चुके हैं कैसे दो राहे में फस गए हैं जहां से निकलने के लिए वो चीजों को समझने की कोशिश कर रहे हैं हलाके इंतजार कर रहे हैं कि शायद कुछ अच्छा हो जाए शायद कुछ अच्छा हो जाए मुझे ऐसा लग रहा है कि इस थर्ट पार्टी के प्लानिंग में आपके पार्टनर बराबर के हगदार रहे हैं इसलिए आपके पार्टनर के साथ में इस थर्ट पार्टी ने गलत चीजे करी है third party की तरफ आपके पार्टनर का जुकाओ third party की तरफ आपके पार्टनर का एक relation इस बात का सबूत है कि आपके पार्टनर को third party ने बहुत ज़्यादा उलजा रखा था और आपके पार्टनर इसमें जर्वत से ज़्यादा अपने अपना 100% दे चुके हैं और साथ ही साथ पैसों को लेकर भी आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी की तरफ बहुत कुछ दिया है थर्ड पार्टी के कंट्रोल में आपके पार्टनर ने पूरी चीज़े खराब कर दी है थर्ड पार्टी की बातों को सुनने के चक्कर में आपके पार्टनर ने आपसे नो कॉंटेक्ट, नो कम्यूनिकेशन कर लिया और आज आपके पार्टनर जो हैं उन चीजों को बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं बहुत ज़्यादा दर्द में हैं आपके पार्टनर मैं बता दूं बोटम के अनरजी है यह बोटम के अनरजी कह रही है कि बहुत दर्द में हैं आपके पार्टनर आपके पार्टनर को लग रहा है कि इस थर्ड पार्टी की तरफ उनका जो ध्यान देने का तरीका था या फिर आपके partner third party को समझ नहीं पाए यह चीज यहाँ पर दिख रही है हाला कि आपके partner को अब यह tower moment बहुत भारी पड़ रहा है उनको लग रहा है कि इस third party के कारण उनकी जिन्दगी में यह tower moment बहुत बड़ा situation create कर गया है आपके partner आपसे बात करके कुछ चीज़े बताना चाहते हैं कुछ चीज़े आपको शेयर करना चाहते हैं कि वो इस थोर्ट पार्टी सिच्वेशन में उलश तो गए हैं पर अब ये सारे बंधन, सारी सिच्वेशन को बाहर निकालने की कोशिश करेंगे गलतिया इनसे हो गई है और ये अभी चीज़ों को समझ रहे हैं चीज़ों को परक रहे हैं कैसे इनके लाइफ में इतने ज़्यादा सोड आ गए हैं कैसे इनकी जिंदगी इतनी पैन्फुल हो गई हैं यहां पर जो बांडरीस हैं उन सब चीज़ों को अभी हटाते हुए अपने फ्यूचर अपनी लाइफ के बारे में सोचेंगे हाला कि आपके पार्टनर गए तो थे इस थौर्ड पार्टी की तरफ अपना प्रोपोजर ले के पर आपके पार्टनर को थौर्ड पार्टी ने एक ऐसे उप्शन की तरह यूस कर लिया कि उसके बाद आपके पार्टनर के बुरे दिन स्टार्ट हो गए पार्टनर को पास्ट की यादे बहुत तरपा रही है आपके साथ में बिताय हुए कुछ पल कुछ रिस्पेक्ट जो आपने दे थी वो बहुत याद कर रहे हैं आपके पार्टनर को तरड पार्टी ने कंट् पर भी ध्यान दे रहे हैं आपके पार्टनर मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके इगो को किसी ने हर्ट कर दिया है आपके पार्टनर के इगो को अभी ठेस पहुचाई गई है आपके पार्टनर को थर्ट पार्टी ने बेवकूफ बोलने की जो गलती करी है वो सुनके आपके प थोड़ पार्टी की हिम्मत कैसे हुई आपके पार्टनर को बेवकूफ समझने की अगर इस थोड़ पार्टी को किसी न्यू करसम के साथ जाना है न्यू रिलेशनशिप में जाना है तो जाए पर पार्टनर से जो इसने फाइनेशली है पार्टनर से जो इसने फाइनेशली प काम करना चाहते हैं उन्होंने थर्ट पार्टी के प्लानिंग में बराबर से हाथ दिया था अब वो किसी भी तरस से इस थर्ट पार्टी के साथ में काम नहीं करना चाहते हैं इसकी कोई प्लानिंग में नहीं जुनना चाहते हैं क्योंकि इस थर्ट पार्टी के प्लानिंग मे जुनने की वज़े से बहुत ज़्यादा दो राहे आ गए बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आ गया है और अब आपके पार्टनर सारे कन्फ्यूजन सारी चीजों से बाहर निकलना चाहते हैं ये इस टक सिच्वेशन से बाहर निकलना चाहते हैं हीडन बात कर दिया है मुझे ऐसा भी लग रहा है कि इस third party की तरफ जो इरादे लेकर ये बढ़ रहे थे अब ये अपने कादमों को पीछे खीश लेंगे पीछे कर लेंगे क्योंकि आपके partner जो हैं इस third party की तरफ इस third party की तरफ वो बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना चाहते हैं इस third party ने उन्हें धोका दे दिया है इस third party ने उनकी emotions इनकी feelings की कोई परवा नहीं करी है और इनको कहीं न कहीं तड़पता हुआ छोड़ दिया है तो डियर यह है आपके partner के इरादे third party के लिए और third party जो है वो बिल्कुल भी आपके partner पे ध्यान नहीं दे रही है वो detach होने की कोशिश कर रही है कोई new beginning करने की कोशिश कर रही है और आपके partner इस third party के पीछे पीछे भाग रहे थे लेकिन अब आपके partner जो हैं वो भी कहीं न कहीं चीजों को समझ गए हैं जितना वो third party की तरफ पीछे पीछे भागेंगे third party उनको बेवकूफ समझ रही है और कहीं न कहीं third party के जो किसी के साथ relationship है जो किसी के साथ काले चिछे हैं वो सामने आ रहे हैं और आपके partner इस situation से बाहर निकलने के बारे में सोच रहे हैं अब अपनी हीडन एनरजी में काम कर रहे हैं और आपके partner की energy ऐसी भी है कि ये secret तरीके से third party के पूरी life के बारे में जानकारी ले रहे हैं और जानने के बाद में अब ये इससे मूँ मोड लेंगी क्योंकि जिस तरह से third party ने मूँ मोड़ा है आपके partner को बेवकूब बनाया है अब आपके partner इस third party के सारे इरादे जान चुके हैं ओके डियर तो वीडियो अच्छा लगाए तो प्लीज लाइक एंड शेयर कीजिएगा और जो रूप फर्स टाइम चैनल पर आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू डियर वाट्स अप नमबर दिया हुआ है आपके लाइफ में जो भी problems है जो भी परिशानी है आप मुसे contact कर सकते हैं किसी तरह की third party remove कराना चाहते हैं किसी तरह की healing process कराना चाहते हैं किसी तरह की negativity remove कराना चाहते हैं तो WhatsApp नमबर दिया हुआ है आप please call ना लगाएं WhatsApp पे message send कर सकते हैं तो support करने के लिए बहुत बहुत thank you